असराल पालकी में बैटकर मा आई थी बेलगाडी में मैं गार में आई मेरी बेटी हवाई जास से चा मेरी पोती हनुआन की ट्रिप पर उड़ गई अंतरिक्ष में कच्चे मकान में दादी की जिन्दगी उजर गई पक्के मकान में रही मा मुझे मिला मौजेक का घर बेटी के घर में मारबल पोती के घर में लगे हैं स्लैब ग्रिनाइट की दादी पहनती थी खुर्दुरे कद्दर की साड़ी मा की रेश्मी और संबलपुरी मैंने पहनी हर तरह की फशनेबल साड़ी बेटी की हैं सलवार कमी, जीन्स और टॉप्स मेरी पोती पहन रही हैं स्कन फेटिंग, टीशर्ट और शर्ट्स लकड़ी के चूले में किसी जमाने में खाना बकाती थी दादी मा की भी थी कोई लेकी सिगड़ी और हीटर मेरे हिस्से में आया गैस का चूला जहां बेटी की रसुई होती माइक्रोवेव ओवन से पोती आधे दिन घर चलाती डिब्बे के खाने से दादा जी से कुछ कहने को दादी इंतजार करती थी सवेरे लाल टेन के बुझने तक और मा बात करती पिता जी से ऐसे मानो दिवार से बोल रही और मैं इनसे बात करती अजी सुनते हो मेरी बेटी दादा जी को नाम से बुलाती पोती आवाज लगाती दामात को हाई हनी दादी बती आती थी दादा जी से आदी बात सीने में दबा कर मा बोलती पिता जी की हां में हां मिला कर मैंने इनकी कई बातों पर सवाल उठाए मेरी बेटी तो दामाजी की बोलती बंद कर देती अपने तर्क से उधर बातों में पोती अपना अधिकार वसूलती दामाज से कई बच्चों की माँ थी दाती माँ के बच्चे उससे कुछ कम थे मेरी गोद में बच्चे दो ही अच्छे बेटी की तो आँख का तारा उसका इकलाता पोती मा वन्ने को ढून रही है किराई की कोग दादी मोध होती थी मुलतानी मिट्टी से मा सिलवट्टे से पिसी हुई हल्दी से मैं सावन से धोती मेरी बेटी फेस वाश से पोती फेस पैक चुपड़ती अपने स्टीम की ये चहरे पर दादी कहा था बहुत बड़ा परिवार मा भी पिस जाती थी परिवार की भीड में मैं कभी सस्राल जाती तो कभी साथ ससुर मेरे पास आकर रहते मेरी बेटी सास ससुर को कुछ दिन के लिए रखती एक घूंसला नुमा कमरे में वो भी हिस्से में जब उसकी बारी आती पोती अभी से बात कर चुके व्रधा अश्रम वालों से अपने अपने सास ससुर के बुढ़ापे के लिए दादी की सोच और उसकी रीट थी बाबा आदम के जमाने की मा की रूडी वादी मेरी आधोनिक पर बेटी की सोच अत्या धोनिक जबकि मेरी नातिन आचरन और उच्चारन दौनों में उत्तर आधोनिक इस तरह पिड़ी आगे बढ़ रही है पुरानी को मसल कर समय की धारा बदल रही नई को समार कर हमारे देखते बदल गया सब कुछ दादी से पोती थी है ना महसूस कीजेगा कभी याद कीजेगा अपने पुराने वक्त को अपने पुराने दौर को क्या सच में ऐसा हुआ है क्या सच में ऐसा हो रहा है